Welcome back. अगर आप भी इस समय एक नई एसी लेने की प्लानिंग कर रहे हैं और आपका बजट भी मेरी तरह ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का है और आप चाहते हैं कि इस प्राइस रेंज में आप एक ऐसी एसी लें जो कि आपको अच्छी कूलिंग भी दे, अच्छे ब्रांड की तरफ से भी आए, अच्छी आफ्टर सेल सर्विस भी मिले और आपकी जो एसी है वो आपका साथ लंबे समय तक दे, तो यहाँ पर अगर आपकी भी यही सारी रिक्वायरमेंट है तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो को मैंने काफ़ी ज़्यादा सिंपल और डिटेल में बनाया है ताकि अगर आपको एसी के बारे में ऑलरेडी कुछ ना भी पता हो तो भी कोई प्रॉब्लम ना हो, आप खुद भी इस वीडियो को देखने के बाद अपने लिए एक बेस्ट एसी डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पर एक्चुअली में सिचुएशन कुछ ऐसी है कि मुझे भी अपने स्टूडियो के लिए एक नई एसी बाय करनी है और मेरा बजट भी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का है। तो यहाँ पर मैं अपने लिए एक एसी चूज़ कर रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो बनाकर, एक, एक सीरीज़ बनाकर आपके साथ शेयर किया जाए कि जब एसी बाय करते हैं तो किन किन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है जिससे आप भी एक बेस्ट एसी चूज़ कर पाए। तो यहाँ पर इस वीडियो का तीन पार्ट होने वाला है। पहले पार्ट में यहाँ पर हम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के बजट में एक बेस्ट एसी डिसाइड करेंगे और कैसे डिसाइड करना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है, वो सब मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। इसका जो अगला वीडियो आएगा वो होगा अनबॉक्सिंग एंड इंस्टॉलेशन वीडियो। जब एसी इंस्टॉल होगी उन सब चीज़ों के बारे में बताऊंगा, क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट वीडियो में वो सब डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो थर्ड पार्ट होगा जहां पर मैं एसी का रिव्यू करूंगा, तो जो भी एसी मैं लूंगा उसका जो रिव्यू है वो आपको थर्ड पार्ट में मिलेगा। और अगर ये वीडियो आप अक्टूबर के बाद देख रहे हैं तो तीनों ही पार्ट्स की जो लिंक्स है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वेल, अगर आपकी रिक्वायरमेंट और बजट्स अलग-अलग हैं तो आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट भी कर सकते हैं या फिर आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर भी पूछ सकते हैं। और वैसे वीडियो देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि आपको किससे पूछने की जरूरत पड़ेगी, आप खुद ही डिसाइड कर लेंगे। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब तो मुझे पता है आप सब कर ही देंगे, तो बताने की जरूरत नहीं है। चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमारा पहला स्टेप है डिसाइड योर मैक्सिमम बजट। ये सभी चीजों पर लागू होता है। अगर आप कोई नया प्रोडक्ट बाय कर रहे हैं या फिर कुछ भी बाय करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको डिसाइड कर लेना होता है कि आप मैक्स टू मैक्स उस प्रोडक्ट पर कितने पैसे स्पेंड कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे फिलहाल मैंने अभी एक टीवी बाय करी है आप सभी को एक रिव्यू वीडियो देने के लिए, तो मेरे काफ़ी पैसे जो है वो टीवी में चले गए हैं, तो इस वजह से मेरा जो बजट है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। तो यहाँ पर जो मेरा बजट है मैं मैक्स टू मैक्स एक एसी के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक ही स्पेंड कर सकता हूँ, उससे ऊपर मैं नहीं जा सकता हूँ। हंड्रेड टू हंड्रेड चल जाएगा, लेकिन उससे ऊपर का बजट मेरा यहाँ पर नहीं है। तो जैसे मैंने यहाँ पर डिसाइड कर लिया है कि हाँ मैं मैक्स टू मैक्स जो है वो 25 तक जा सकता हूँ, अगर थोड़ा अच्छा मिला तो मैं 26 तक जाऊंगा, उससे ऊपर नहीं जाऊंगा। तो ऐसे पहले आपको डिसाइड कर लेना है कि आप एक एसी के लिए कितने पैसे स्पेंड करने वाले हो। मैक्सिमम बजट में बात कर रहा हूं, मिनिमम नहीं। मिनिमम मिल गया तो और अच्छी बात है। तो यहां पर अब हमने बजट डिसाइड कर लिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो है कैपेसिटी। आपको कितने कैपेसिटी की एसी लेनी है, सिंपल लैंग्वेज में कितने टन की एसी लेनी चाहिए। अगर आप मार्केट में जाते हैं ना तो आपको पूछा जाता है कि कितने टन की एसी दिखाऊं या फिर कितने टन की एसी आप लेना चाहते हैं। तो ये टन जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग सही टन की एसी लेना बहुत ही ज़रूरी है। नहीं अगर आप लेते हैं, कुछ गलती करते हैं तो काफ़ी प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ सकती है। यहाँ पर जो एसीज है मार्केट में मोस्टली वन टन, 1.5 टन और टू टन के एसीज आते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं और जनरली लोग इन्हीं टाइप्स के एसीज को बाय करते हैं। 0.8 टन के एसीज भी आपको मिल जाते हैं, लेकिन उसमें ज़्यादा ऑप्शन नहीं मिलेगा। जो मोस्टली स्टैंडर्ड ज़्यादा हैं वो है वन टन, 1.5 और टू टन के एसीज आपको मिल जाते हैं। अब आपको कैसे डिसाइड करना है कि आपके लिए वन टन, 1.5 या फिर टू टन का एसी लेना है? देखिए, ये वैसे तो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, लेकिन जो मेजर फैक्टर है वो है आप जिस रूम में एसी यूज़ करने वाले हो उसकी साइज़ कितनी है। फॉर एग्जांपल, यहाँ पर जो मेरा स्टूडियो है इसकी साइज़ 90 से लेकर 100 स्क्वायर फीट तक की है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो मेरे लिए वन टन का एसी इनफ होने वाला है इस रूम को प्रॉपर कूल करने के लिए, और इतनी साइज़ में मेरे जो एसी है इसके ऊपर ज़्यादा लोड भी नहीं आएगा। हालांकि और भी अदर फैक्टर्स हैं जिस पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल, मेरे रूम की साइज़ 100 स्क्वायर फीट ही है, लेकिन मेरे रूम में चार से पाँच लोग रहते हैं इस रूम में, और मेरे रूम में यहाँ पर मैंने माइक्रोवेव ओवन भी लगा रखा है और कुछ ऐसे डिवाइसेस भी लगा रखे हैं जो कि हीट रिलीज करते रहते हैं। तो उस केस में मुझे शायद से 1.2 या फिर 1.5 ही बाय करना पड़ेगा, लेकिन जनरली मेरे रूम में कोई ऐसा डिवाइस है नहीं जो कि ज़्यादा हीट रिलीज करता है। तो इसके अकॉर्डिंग मेरे लिए यहाँ पर वन टन का एसी बिल्कुल परफेक्ट होने वाला है। अब हो सकता है कि आपकी रिक्वायरमेंट अलग हो। फॉर एग्जांपल, अगर आपकी रूम की साइज जो है 110 से 150 स्क्वायर फीट तक की है, देन उस केस में आप जो है 1.5 टन का एसी ले सकते हैं। अगर 150 से ज़्यादा की एरिया है आपके रूम की, देन आप उस केस में टू टन का एसी ले सकते हैं। उससे भी ज़्यादा है तो आप दो एसी बाय कर सकते हैं, वन वन टन के या फिर वन एक वन टन का या फिर वन पॉइंट फाइव टन का, आप ऐसे भी कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप जो है एक प्रॉपर टनेज सिलेक्ट करें। अब कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं कि सपोज मेरा जो रूम है वो 200 स्क्वायर फीट का है और मैं यहाँ पर बाय कर लेता हूँ एक सिंगल यानी वन टन का एसी। अब देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम ये होगी कि इतने बड़े रूम में मैं अगर वन टन का एसी लगाऊंगा तो मेरे एसी पर लोड ज़्यादा पड़ेगा और मेरा जो कंप्रेसर है वो जल्दी ख़राब हो जाएगा, जल्दी मतलब काफ़ी जल्दी ख़राब हो जाएगा। और साथ ही साथ ब्रांड जो है वो आपको वारंटी भी नहीं प्रोवाइड कराएंगे। इनफैक्ट जब आप इंस्टॉलेशन के लिए बुलाओगे तो जो इंस्टॉलेशन वाले आएंगे वो सीधा मना कर देंगे एसी इंस्टॉल करने से। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप एक सही टनेज का एसी बाय करें। आई होप यहाँ पर आपको ये क्लियर हो चुका होगा। तो मेरे हिसाब से मेरे लिए वन टन का एसी सही है, आपके हिसाब से आपके लिए कितने टन का एसी सही होगा ये नीचे मुझे कमेंट करके बताइए। अगला स्टेप है star rating, energy star rating. अब यहाँ पर अगर हम एसी की बात करें तो मार्केट में हमें जनरली थ्री स्टार के एसीज और फाइव स्टार के एसीज देखने मिलते हैं, यही दो ऑप्शंस मिलते हैं। तो यहाँ पर कितने स्टार रेटिंग का एसी लेना चाहिए? देखिए तीन स्टार के मुकाबले फाइव स्टार एसीज की जो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन है ना वो कम होती है। तो फाइव स्टार लेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपकी जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो कम हो जाने वाली है। लेकिन फाइव स्टार जो है वो थोड़े से महंगे आते हैं और जिस हिसाब से मेरा अभी बजट है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, इस बजट में कोई भी फाइव स्टार एसी नहीं आता है, सारे यहाँ पर थ्री स्टार एसीज ही मिलते हैं। लेकिन अगर आपका बजट अच्छा है तो आप डेफिनेटली फाइव स्टार ले सकते हैं। लेकिन और एक पॉइंट का यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, वो ये है कि अगर आप फाइव स्टार ले रहे हैं ज़्यादा पैसे स्पेंड करके, तो क्या आप एसी को रेगुलरली यूज़ करने वाले हैं? लाइक एक साल में अगर आप एसी को सिक्स सेवन मंथ से ज़्यादा यूज़ करते हैं, देन उस केस में आपके लिए ज़्यादा पैसे ऐड करके फाइव स्टार लेना सही होगा, बिकॉज आप लॉन्ग रन में जो बिजली का बिल है वो बचा पाओगे। लेकिन अगर आप ज़्यादा पैसे स्पेंड करके फाइव स्टार लेते हो और आप ज़्यादा यूज़ नहीं करने वाले हो, लाइक बारह महीने में आप मोस्टली तीन चार महीने ही एसी यूज़ करने वाले हो, देन उस केस में कोई ज़्यादा पॉइंट नहीं बनता है। तो यहाँ पर मेरे मेरे हिसाब से थ्री स्टार मेरे लिए सही होगा, बिकॉज बजट का एक इशू है और मैं स्टूडियो के लिए यूज़ कर रहा हूँ, तो जब मैं वीडियोज़ बनाऊँगा तभी यूज़ करूँगा, तो मेरा जो यूज़ है उतना ज़्यादा है भी नहीं, तो आई डोंट थिंक कि मैं लॉन्ग रन में जो कॉस्ट है वो रिकवर कर पाऊँगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको स्मार्टली डिसाइड करना है इन सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए। तो अब आई होप इतने सारे पॉइंट्स जो मैंने बताए आपको, ये सब आपको क्लियर हो चुके होंगे और आपने साथ ही साथ यहाँ पर जो है चीज़ें डिसाइड कर ली होंगी। अब अगला जो पार्ट है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल भी मिस मत करना। काफ़ी ज़्यादा डिटेल में बताने वाला हूँ, शायद ही आपको ऐसे वीडियोस मिलेंगे जो कि आपको इतने डिटेल में बताएंगे। ठीक है, अगला जो पार्ट है वो है inverter ACs and non inverter ACs. इसके बारे में ना बहुत सी कंफ्यूजन है और बहुत से मिथ्स भी हैं। बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि जो Inverter ACs होते हैं वही अच्छे होते हैं, Non-Inverter AC जो है वो नहीं अच्छे होते हैं। देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है, दोनों के ही अपने प्लस पॉइंट्स और नेगेटिव पॉइंट्स हैं। यहाँ पर डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। सबसे पहले यहाँ पर हम ये जान लेते हैं कि आखिरकार ये Inverter AC और Non-Inverter ACs होते क्या हैं, काम कैसे करते हैं, ताकि आप खुद से डिसाइड कर सकें कि आपके लिए कौन सी टेक्नोलॉजी बेस्ट है। सबसे पहले बात करते हैं Non-Inverter ACs की। तो सपोज मैं यहाँ पर इस रूम में एक Non-Inverter AC बाय करके लगाता हूं और मैं अपने एसी का टेम्परेचर जो है वो 24 डिग्री सेल्सियस पर सेट कर देता हूं। अब जब मैं एसी ऑन करूंगा तो Non-Inverter जो एसी है इसका जो कंप्रेसर है ये हमेशा अपनी फुल कैपेसिटी यानी 100% पर रन करता है। तो जैसे ही मैं एसी ऑन करूंगा मेरा कंप्रेसर स्टार्ट होगा, कंप्रेसर अपनी 100 स्पीड 100% कैपेसिटी पर रन करेगा और जैसे ही 24 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रीच होगा मेरा जो कंप्रेसर है वो बंद हो जाएगा। और उसके बाद थोड़ी देर बाद जब रूम की हीट बढ़ेगी, जब टेम्परेचर 24 से ऊपर जाएगा, मेरा जो कंप्रेसर है वो फिर से स्टार्ट होगा, फिर से वो टेम्परेचर रीच होगा, फिर से कंप्रेसर बंद हो जाएगा। तो जो Non-Inverter ACs हैं वो कुछ इस तरीके से काम करते हैं। बात करते हैं Inverter ACs की, जो कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। यहां पर भी मैं एक Non-Inverter AC लगाता हूं, टेम्परेचर मैंने सेट कर दिया 24 डिग्री सेल्सियस पर। अब यहां पर जब मैं अपने एसी को ऑन करूंगा तो मेरा जो कंप्रेसर है वो धीरे-धीरे अपनी स्पीड को बढ़ाएगा। याद रखना जो Non-Inverter ACs होते हैं वो डायरेक्टली अपने फुल स्पीड पर चला जाता है, 100% पर जो है वो रन करता है, लेकिन ये धीरे-धीरे अपनी स्पीड को बढ़ाएगा, 100% कैपेसिटी पर रन करेगा। और जैसे ही मेरा 24 डिग्री सेल्सियस अचीव होता है, कंप्रेसर बंद होने के बजाय कंप्रेसर स्लो हो जाएगा। कंप्रेसर बंद नहीं होता है, कंप्रेसर अपनी स्पीड को स्लो कर लेता है और कम पावर कंज्यूम करता है। और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा वापस जो कंप्रेसर है ये अपनी स्पीड को बढ़ाएगा और कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो Inverter AC है वो काम करते हैं। तो यहाँ पर बेनिफिट क्या है? बेनिफिट है दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन का। यहाँ पर जो Non-Inverter AC है इसका कंप्रेसर जैसे कि मैंने बताया बार बार बंद चालू बंद चालू होता है, ये ऐसे ही वर्क करता है। तो यहाँ पर जब एक बार कंप्रेसर बंद होकर फिर से स्टार्ट होता है तो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन यहाँ पर बढ़ जाती है, वापस ऑन होने में वो पूरी पावर को कंज्यूम करता है और हमेशा अपनी हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पर रन करता है। तो इस वजह से यहाँ पर जो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन है वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है। वहीं Inverter ACs की बात करी जाए तो यहाँ पर कंप्रेसर पूरी तरीके से बंद नहीं होता है, ये अपनी स्पीड को मेंटेन करता रहता है और रेगुलेट करता रहता है और जो नीड है उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर कंप्रेसर बार बार बंद होने की नौबत नहीं आती है, जिस वजह से ये ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम नहीं करता है और ये अपनी स्पीड को मेंटेन कर लेता है अलग अलग स्पीड पर। तो इस वजह से भी जो लॉन्ग रन में इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन है वो यहाँ पर कम होती है। तो पहला मेजर डिफरेंस जिस वजह से लोग जो है Inverter AC बाय करते हैं वो है कॉस्ट सेविंग। यहाँ पर भले ही स्टार्टिंग में आपके थोड़े पैसे जाते हैं, लेकिन लॉन्ग रन में आपको जो है इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है वो थोड़ा सा कम आने वाला है। लेकिन जैसे कि मैंने बताया जहां पर कुछ प्रोज हैं वहां पर कुछ कॉन्स भी ज़रूर हैं। जैसे कि यहां पर अगर हम बात करते हैं फास्ट कूलिंग की, अगर आप Non-Inverter को Non-Inverter को Inverter के साथ कंपेयर करते हैं तो फास्ट कूलिंग के मामले में जो Non-Inverter AC है वो आपको ज़्यादा अच्छी कूलिंग देगा। जैसे ही आप ऑन करोगे कुछ ही मिनट्स में आपका जो पूरा रूम है वो कूल हो जाएगा, बिकॉज ये हमेशा डायरेक्टली अपने हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पर ही रन करता है। इसी के साथ यहाँ पर जो नॉन, Non-Inverter ACs होते हैं इनमें जो कंपोनेंट्स है उतना ज़्यादा नहीं लगे होते हैं, एक ही पीसीबी वगैरह होता है, तो कम कंपोनेंट्स मतलब कम चांसेस कंपोनेंट खराब होने के, और जो मेंटेनेंस भी होता है वो काफ़ी कम होता है। यानी अगर कभी ख़राब भी हो गई आपकी Non-Inverter AC तो आपको ज़्यादा पैसे पे नहीं करने पड़ेंगे, ज़्यादा खर्च नहीं आएगा आपको। वही अगर हम बात करते हैं Inverter AC की तो यहाँ पर दो दो पीसीबीज लगे होते हैं और यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स यानी जो सिस्टम होता है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है, इस वजह से यहाँ पर जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। वेल आई होप यहाँ पर आपको आइडिया लग चुका होगा। लेकिन अब सवाल आता है कि कैसे पता लगाएं कि आपके लिए कौन सा एसी सही है, Inverter या फिर Non-Inverter. देखिए मैं अपना एग्जांपल देता हूं। मैं रहता हूं बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर, ऊपर जो रूफ है इसके ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आती है, पीछे ये जो आप वॉल देख रहे हैं ये विंडो है, इस विंडो से भी डायरेक्ट सनलाइट आती है। तो इस केस में अगर मैं एक Inverter AC बाय करता हूं तो सिचुएशन कुछ ऐसी होगी, और मैं जो एसी है वो मोस्टली दोपहर के टाइम ही यूज़ करने वाला हूँ, नाइट में ज़्यादा मैं यूज़ नहीं करूँगा। तो अगर मैं एसी यूज़ करता हूं तो मेरा जो एसी है वो काम करेगा और इस रूम के टेम्परेचर को मेंटेन करेगा जो कि मैंने सेट किया है। ऊपर से जो सूरज की रोशनी है वो भी घर को हीट करेगी। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो प्रैक्टिकली मेरे एसी को टाइम ही नहीं मिलेगा, जो कंप्रेसर है उसको वो सिचुएशन ही नहीं मिलेगी कि वो अपनी स्पीड को कम डाउन करके इलेक्ट्रिसिटी सेव करे, बिकॉज यहाँ पर ये काम किया जा रहा है, ऊपर से सूरज भी अपना काम किया जा रहा है, रूम कंटिन्यूसली कूल भी हो रहा है, ऊपर से हीट भी हो रहा है। तो इस केस में अगर मैं यहाँ पर एक Inverter AC बाय करता हूँ तो वो प्रैक्टिकली Non-Inverter AC जैसा ही बिहेव करेगा, उसे भी अपने हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पर रन करना होगा और बंद होने की यानी स्पीड को कम करने की नौबत नहीं आएगी, बिकॉज कंटिन्यूसली हीट भी बाहर से आ रही है। तो इस केस में यहाँ पर इन चीज़ों को ध्यान रखते हुए मेरे लिए एक Non-Inverter AC लेना सही होगा। और अगर मुझे मेरे जो रिक्वायरमेंट्स है वो सब मुझे एक Non-Inverter में मिल जा रही हैं तो मैं क्यों ही ज़्यादा पैसे और ऐड करूँ और क्यों ही मैं एक नॉन सॉरी Inverter AC लूँ। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो मेरे लिए एक Non-Inverter AC लेना बिल्कुल सही डिसीजन होगा। तो अगर आपकी भी कुछ ऐसी रिक्वायरमेंट है, आपकी रूफ पर डायरेक्ट वॉल्स पर डायरेक्ट सनलाइट आती है, तो उस केस में भी आपको जो है एक Non-Inverter AC लेना चाहिए, वो आपके लिए सही होगा। लेकिन अगर आप टॉप फ्लोर पर नहीं रहते हैं, उसके नीचे किसी फ्लोर पर रहते हैं, या फिर आप का जो घर है उसके ऊपर डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती है और ट्री वगैरह है, तो उस केस में आप जो है Inverter AC बाय कर सकते हैं, वहां पर आपकी कॉस्ट सेविंग होने वाली है। इसी के साथ अगर आप टॉप फ्लोर पे भी रहते हैं और आप एसी को मोस्टली शाम के टाइम या फिर नाइट में यूज़ करने वाले हों और डे में आपका उतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता है, मेजॉरिटी ऑफ यूज़ आपका नाइट में होता है, देन उसके बाद आप टॉप में रहो डाउन फ्लोर में रहो, कोई मतलब नहीं है, आप जो है Inverter ही बाय कर लो, वो आपके लिए सही होगा। तो अब आई होप यहाँ पर आपको सारा जो डाउट है वो क्लियर हो चुका होगा आपका। और एक यहाँ पर मैं पॉइंट इंक्लूड करना चाहूँगा, कुछ लोगों को अपने शॉप के लिए एसी बाय करनी होती है तो उनके लिए मैं यही सजेस्ट करूंगा कि आप जो है एक Non-Inverter AC लें, बिकॉज शॉप की डोर्स वगैरह बार बार ओपन होती रहती हैं, क्लोज होती रहती हैं और बहुत सारे लोग अंदर बाहर आते रहते हैं, तो उस केस में जो Non-Inverter है ना वो आपके लिए सही होगा। आई होप ये पार्ट यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा। तो आप नीचे मुझे कमेंट करके बताइए कि अब तक आपने क्या सारी चीज़ें डिसाइड करी हैं और अब तक ये वीडियो आप सभी के लिए कितना हेल्पफुल लगा है। तो यहाँ पर अब हमने सभी चीज़ों को डिस्कस कर लिया है और मैंने भी यहाँ पर सभी चीज़ों को डिसाइड कर लिया है। अब चलिए देखते हैं कि मार्केट में कौन से कौन से एसीज अवेलेबल हैं मेरे रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। मैं और भी दूसरे जो केसेस हैं उनको भी कंसिडर करूंगा। सबसे पहले मेरी बात कर लेते हैं बिकॉज मेरा वीडियो है। वेल, तो मेरी जो रिक्वायरमेंट है इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो इस समय मार्केट में मुझे दो एसीज मिले हैं जो कि मेरे रिक्वायरमेंट को भी फुलफिल करते हैं, लेटेस्ट भी हैं, कंपनीज भी अच्छी हैं, सर्विस भी अच्छी है। और ये दो एसीज हैं, पहली जो एसी है वो है Carrier की तरफ से और जिसका नाम शायद से ईस्टर एनेक्स है, और जो दूसरी एसी है वो है Midea। इसका जो नाम है वो मुझे देखना पड़ेगा, एक मिनट मैं चेक कर लेता हूँ। इसका जो नाम है, वेट अ सेक, इसका नाम है सैंटिस प्रो, ठीक है। तो ये दो एसीज हैं जो कि Non-Inverter ACs हैं, दोनों ही 2021 के लेटेस्ट मॉडल्स हैं और दोनों ही ब्रांड्स अच्छे हैं। वेल, आपकी जानकारी के लिए यहाँ पर बता दूं, जो Carrier और Midea है ना, ये दोनों एक ही ब्रांड्स हैं। मतलब यहाँ पर मैं अगर Carrier की एसी लूँ या फिर Midea की एसी लूँ, दोनों ही अल्टीमेटली यहाँ पर सेम ही कंपनी में मैन्युफैक्चर करने वाले हैं। जो मैन्युफैक्चरिंग स्टैंडर्ड्स हैं वो भी सेम होने वाले हैं। In fact after sale service भी जो है मुझे सेम कंपनी के थ्रू मिलने वाली है, जो कि है Carrier. बेसिकली जो Midea है एक चाइनीज़ कंपनी है और इंडिया में इन्होंने Carrier के साथ में पार्टनरशिप करी है और जो इनके कंपनी का नाम है वो है Carrier Midea India private limited. तो चाहे मैं Carrier लूँ या फिर Midea लूँ, बात एक ही है, दो यानी जो Carrier का सब ब्रांड है Midea. तो I don't think यहाँ पर ब्रांड को लेकर कोई डाउट होना चाहिए बिकॉज दोनों ही सेम ब्रांड्स हैं। और अगर बात करें जो है आफ्टर सेल सर्विस की, तो Carrier और Midea की आफ्टर सेल सर्विस भी अच्छी है और इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी अच्छे भी होते हैं और लॉन्ग रन तक जो है वो एक अच्छे ऑप्शन निकल कर आ सकते हैं। वेल, अब यहाँ पर सवाल आता है कि मैं Carrier लूँ या फिर Midea लूँ। जैसे कि मैंने बताया मेरा जो बजट है वो 25 तक का स्ट्रिक्ट बजट है, मैं इससे ऊपर नहीं जा सकता हूँ। तो यहाँ पर जो Midea की एसी है ये मुझे इस समय Amazon के ऊपर 24,000 रुपीज़ की मिल रही है और जो Carrier की एसी है ये मुझे इस समय Flipkart के ऊपर 25,500 रुपीज़ में मिल रही है। और एसी की बात करी जाए तो लुक वाइज थोड़ा बहुत डिफरेंस देखने मिलेगा, बट प्रैक्टिकली यहाँ पर कोई मेजर डिफरेंस नहीं है, दोनों सेम ही है। पावर कंजप्शन सेम है, एनर्जी रेटिंग सेम है, फीचर्स भी ऑलमोस्ट सेम है। इनफैक्ट दोनों का जो रिमोट वगैरह है वो भी एग्जैक्टली सेम ही देखने मिलता है। बस कुछ जो फिल्टर्स वगैरह आते हैं, लाइक जो Carrier है उसमें आपको P M two point five filter मिल जाता है, इसमें आपको एंटी बैक्टीरियल फिल्टर मिल जाता है Midea के अंदर। तो यही छोटे मोटे डिफरेंस है, बट बाकी प्रैक्टिकली कोई डिफरेंस नहीं है। और इन दोनों एसीज को चूज़ करने का और एक भी रीज़न है जो कि है साइलेंट ऑपरेशन। इन दोनों एसीज का जो इंडोर इंडोर यूनिट है वो 32 डीबी की नॉइस प्रोड्यूस करता है, जो कि मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज एक्सटर्नल नॉइस ज़्यादा नहीं आनी चाहिए। तो काफ़ी कम नॉइस यहाँ पर देखने मिलती है। दैट्स वाई मैंने Carrier और Midea को सेलेक्ट किया है। अब इनमें से कौन सा लेना चाहिए, तो यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया है Midea बिकॉज कंपनी तो सेम ही है और यहाँ पर जो Midea है ये Amazon के ऊपर मिल रहा है और Amazon पर मुझे डिस्काउंट पर ये जो एसी है 23 तक का मिल जाएगा। इंस्टॉलेशन चार्जेस 1000 के हैं, 1000 का लगभग मुझे जो एसी का स्टैंड आता है, कंप्रेसर का स्टैंड, वो लेना पड़ेगा। तो टोटल मेरा जो कॉस्ट है वो यहाँ पर 25,000 पड़ेगा अगर मैं Midea की एसी लेता हूँ। और वही अगर मैं Carrier की लेता हूँ तो उसमें आप टू थाउजेंड रुपीज़ और एक्स्ट्रा पकड़ के चलिए, तो और वो भी पकड़ के चलिए, और प्लस मुझे आ, हाँ हाँ टू थाउजेंड एक्स्ट्रा पकड़ के चलिए बिकॉज मेरे पास Flipkart के लिए कोई डिस्काउंट का ऑप्शन है नहीं। तो यहाँ पर इसलिए मैंने सोचा है कि मैं Midea बाय करूँगा। तो मैंने तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है कि मैं भैया Midea बाय करने वाला हूँ। अब अगर आपकी भी यही सेम रिक्वायरमेंट है तो आप भी यहाँ पर Midea कंसिडर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए जैसे कि मैंने बताया मेरी रिक्वायरमेंट जो है वो Non-Inverter की है। हो सकता है कि आपकी रिक्वायरमेंट Inverter AC की हो और आप एक Inverter AC लेना चाहते हैं इसी बजट में, ठीक है। बाकी अगर आपका बजट आगे का है और आप और, और आप one point five ton five star AC वगैरह लेना चाहते हो तो एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। डिस्क्रिप्शन में मैंने और भी कुछ रिकमेंडेड एसीज दिए हैं अलग अलग प्राइस और अलग अलग रेंज में, ठीक है। बात कर लेते हैं 25 के अंदर कौन से एसीज जो हैं Inverter ACs अवेलेबल हैं। तो पहली जो एसी है जो कि मैं आपको रेकमेंड करूंगा वो है Onida की एसी। जी हाँ, Onida की ये है Inverter AC और ये एसी आपको लगभग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास Flipkart पर देखने मिल जाएगी। आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। Onida की अगर बात करी जाए तो Onida एक काफ़ी अच्छा ब्रांड है, इंडियन ब्रांड है, इनकी सर्विस भी काफ़ी अच्छी है एंड जो प्रोडक्ट्स है वो भी काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं। तो नो डाउट आप यहाँ पर Onida भी कंसिडर कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं चाहता तो मैं ओनिडा भी कंसिडर कर सकता था, लेकिन ओनिडा एक Inverter AC है और मुझे जो है वो फास्ट कूलिंग चाहिए बिकॉज मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करने वाला हूँ। जस्ट मुझे ऐसा एसी चाहिए कि जिसको मैं ऑन करूँ फटाफट कूल हो जाए, वीडियो स्टार्ट करूँ, वीडियो कंप्लीट करूँ, एडिट करूँ और एसी बंद कर दूँ। तो मुझे फास्ट कूलिंग चाहिए ताकि फटाफट से सब कुछ काम हो जाए। तो यहाँ पर मेरे लिए जो Midea है वो सही रहेगा। बाकी अगर आपकी Inverter वाली रिक्वायरमेंट है तो आप ओनिडा कंसिडर कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा सेकंड जो ऑप्शन मैं दूंगा जो कि अमेजॉन पर अवेलेबल है वो है Sanyo की एसीज। जिस तरीके से Midea एंड Carrier है वैसे ही पैनासोनिक और Sanyo है। जो Sanyo है वो पैनासोनिक का सब ब्रांड है, तो Sanyo के जो एसीज होते हैं वो भी पैनासोनिक के थ्रू ही मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। जो आफ्टर सेल सर्विस है वो भी पैनासोनिक के थ्रू ही दी जाती है। पैनासोनिक के एसीज थोड़े महंगे आते हैं बिकॉज उसमें वाईफाई वगैरह का फीचर दिया जाता है, असिस्टेंट वगैरह का फीचर दिया जाता है, और पैनासोनिक वाले थोड़े सादे होते हैं, मतलब कूलिंग वगैरह वही सब कुछ सेम होती है, बट जो फीचर्स वगैरह होते हैं स्मार्ट फीचर्स उतने ज़्यादा नहीं होते हैं, लाइक गूगल असिस्टेंट से कंट्रोल कर सको, वाईफाई से कनेक्ट कर सको, तो वो सारे फीचर्स नहीं होते, लेकिन एसीज काफ़ी अच्छे होते हैं। तो आप Sanyo की एसीज को भी कंसिडर कर सकते हो। एंड प्राइसिंग तो मुझे अभी एग्जैक्ट पता नहीं है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास ही होगी प्राइसिंग, तो मैं प्राइसिंग यहाँ पर मेंशन कर दूंगा। तो आप Sanyo को भी कंसिडर कर सकते हो Inverter के केस में, ये भी काफ़ी अच्छे हैं, सर्विस वगैरह भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको मिल जाती है। तो यहाँ पर अब मैंने वीडियो को पूरा कंप्लीट कर लिया है। बाकी अगर आपका बजट और रिक्वायरमेंट अलग-अलग है तो एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने अपना तो एग्जांपल देकर आपको बता दिया है कि कैसे आपको डिसाइड करना है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट सेम है तो आप इस Midea AC को भी कंसिडर कर सकते हैं। अब अगर ये वीडियो आप अक्टूबर के बाद देख रहे हैं तो मेक श्योर आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए या फिर आई बटन चेक कर लीजिए। बाकी का इसका जो नेक्स्ट पार्ट है, अब मैं एसी को बुक कर दूंगा एंड दो दिन बाद डिलीवरी हो जाएगी। तो डिलीवरी होने के बाद किन सब चीज़ों का ध्यान रखना है, कैसे इंस्टॉलेशन कराना है, बिकॉज जो एसीज होते हैं ना उनका इंस्टॉलेशन प्रोसेस बाकी सारे प्रोडक्ट से थोड़ा अलग सा होता है, बिकॉज काफ़ी सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, काफ़ी सारी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। तो वो भी मैं एक डिटेल वीडियो बनाकर बताऊंगा। उसके बाद थर्ड में आपको इसी Midea AC का एक डिटेल रिव्यू मिलेगा, मैं अपना एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूंगा। आई होप ये सीरीज़ जो है ये यूनिक सीरीज़ आपको अच्छी लगी होगी। यूट्यूब पर शायद ही ऐसा कोई एक सीरीज़ वीडियो होगा, कंप्लीट एसी बाइंग वीडियो होगा। तो इसी बात पर एक लाइक ज़रूर कर देना, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।